जय Hind friends, welcome to Eduhind channel. आज हम GK GS के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस टॉपिक में पढ़ने वाले हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और इन दो प्रश्नों का जो आप प्रश्न दिख रहे हैं, इन दो प्रश्नों का जवाब आपको इसी वीडियो में मिल जाएंगे। तो चलिए देखते हैं आज के क्वेश्चन। पहले क्वेश्चन की तरफ हम देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है, भारतीय नेपोलियन की उपाधि किसे दी गई है? ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य, ऑप्शन बी है समुद्रगुप्त, ऑप्शन सी है चंद्रगुप्त प्रथम एंड ऑप्शन डी है हर्षवर्धन। तो इसका राइट ऑप्शन जो है आप जवाब दीजिए वीडियो में। तो इसका राइट आंसर जो है क्वेश्चन का एंड ऑप्शन बी समुद्रगुप्त है। क्वेश्चन सेकंड है, कौन सा सिंधु सभ्यता का स्थान अब पाकिस्तान में है? तो इसके ऑप्शन है, option A Harappa, option B है सिंध, ऑप्शन सी है लाहौर, ऑप्शन डी है बनास। तो आप इसका जवाब दीजिए। इसका राइट ऑप्शन, राइट आंसर है इसका ऑप्शन बी सिंध। सिंध जो है अब पाकिस्तान में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर तीन है, कौन सा राज्य भारत के सबसे पूर्वी भाग पर स्थित है? कौन सा राज्य भारत के सबसे पूर्वी भाग पर स्थित है? तो इसके ऑप्शन है, देख लीजिए, अरुणाचल प्रदेश, ऑप्शन बी है राजस्थान, ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन डी है पंजाब। तो इसका राइट आंसर है option number A Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh जो है भारत का सबसे पूर्वी भाग पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ हम देखेंगे कि राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ पर स्थित है? राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन ए है देहरादून, ऑप्शन बी है पटना, ऑप्शन सी है निकोबार, ऑप्शन डी है दिल्ली। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए देहरादून। सब क्वेश्चन नंबर सिक्स फाइव देखेंगे, संविधान के प्रारूप समिति के चेयरमैन कौन थे? तो ऑप्शन है इसका ऑप्शन नंबर ए है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ऑप्शन बी है महात्मा गांधी, ऑप्शन सी है सरदार पटेल, ऑप्शन डी है जवाहरलाल नेहरू। तो इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसका राइट आंसर है। फिर छठवां क्वेश्चन की तरफ हम देखते हैं कि लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ है? तो इसके ऑप्शन आप देख सकते हैं कि ऑप्शन ए है कावरत्ती, ऑप्शन बी है पटना, ऑप्शन सी है निकोबार एंड ऑप्शन डी है दिल्ली। तो लक्षद्वीप की राजधानी जो है ऑप्शन नंबर ए कावरत्ती है। क्वेश्चन नंबर सेवन हम देखेंगे कि मसालों का बगीचा किस राज्य को कहा जाता है? तो इसके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है तमिलनाडु, ऑप्शन बी है केरल, ऑप्शन सी है गुजरात एंड ऑप्शन डी है कर्नाटक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर पी, केरल को ही मसालों का बगीचा कहा जाता है। फिरोज शाह कोटला, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, फिरोज शाह कोटला स्टेडियम जो है कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन ए है कोलकाता, ऑप्शन बी है नई दिल्ली, ऑप्शन सी है मुंबई, ऑप्शन डी है चेन्नई।
तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, नई दिल्ली। फिर देखते हैं क्वेश्चन नाइन क्या है। क्वेश्चन नाइन में हम देख सकते हैं कि मोहम्मद गौरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया था। तो ऑप्शन ए है इसका कन्नौज का युद्ध, ऑप्शन बी है तराइन का प्रथम युद्ध एंड ऑप्शन सी है तराइन का द्वितीय युद्ध, ऑप्शन डी है चंदावर का युद्ध। तो मोहम्मद गौरी ने चंद जयचंद को चंदावर के युद्ध में पराजित किया था। तो अब क्वेश्चन नंबर टेन है। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है? भारत में लोकसभा का विघटन कौन कर सकता है? तो इसके ऑप्शन आप देख सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए है मंत्रिपरिषद, ऑप्शन बी है राष्ट्रपति, ऑप्शन सी है प्रधानमंत्री एंड ऑप्शन डी है लोकसभा स्पीकर। तो भारत में लोकसभा का विघटन केवल राष्ट्रपति ही कर सकता है, इसीलिए इस क्वेश्चन का right answer option number B है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो है लोकसभा का विघटन कर सकता है। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है? अरब सागर की रानी किसे कहते हैं? तो इसके ऑप्शंस है लक्षद्वीप को, ऑप्शन बी है वेनिस को, ऑप्शन सी है कोचीन को, ऑप्शन डी है सूरत को। तो अरब सागर की रानी जो है कोचीन को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह हम देखेंगे कि कंचनजंगा पर्वत चोटी कहाँ पर स्थित है। तो इसके ऑप्शन है नेपाल और भारत में, नेपाल और तिब्बत में, नेपाल में और केवल भारत में। तो कंचनजंगा पर्वत चोटी आपको बता दें कि ये भारत में स्थित है, ऑप्शन डी इसका जो है राइट आंसर होगा। फिर देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर तेरह क्या हमारा है। क्वेश्चन नंबर भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो इसका देख सकते हैं कि ऑप्शन ए है वर्ष उन्नीस सौ बासठ, ऑप्शन बी है वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ पैंसठ और वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर एंड ऑप्शन डी है उन्नीस सौ बहत्तर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनहत्तर में जो है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना हुई थी। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है या वृद्ध गंगा कहा जाता है? तो इसके ऑप्शन देख सकते हैं। ऑप्शन ए है कृष्णा नदी, ऑप्शन बी है नर्मदा नदी, ऑप्शन सी है कावेरी नदी एंड ऑप्शन डी है गोदावरी नदी। तो भारत को वृद्ध गंगा के नाम से जो भारत की वृद्ध गंगा के नाम से गोदावरी नदी को जाना जाता है, गोदावरी नदी को ही वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है या लास्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में लोनार झील स्थित है? भारत के किस राज्य में लोनार झील है? तो ऑप्शन ए है देखिए मणिपुर, ऑप्शन बी है महाराष्ट्र एंड ऑप्शन सी है कर्नाटक, ऑप्शन डी है केरल। तो भारत में जो है लोनार झील महाराष्ट्र राज्य में स्थित है, महाराष्ट्र राज्य में ही लोनार झील है। तो इस प्रकार से आपके जो है फिफ्टीन क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं और हमने जो शुरू के दो क्वेश्चन कहे थे उसका जवाब है किस जानवर का हृदय कार जितना बड़ा होता है? तो ये जो है ब्लू व्हेल का जो है हृदय जो होता है, व्हेल मछली का हृदय कार से भी बड़ा होता है, क्योंकि कई सौ टन के जो है उसका हृदय होता है। और सेकंड क्वेश्चन हमारा है, किस जानवर की जीभ नीली होती है? तो जिराफ जो जानवर था, सबसे लंबा यानी लॉन्गेस्ट नेक वाला, सबसे लंबी गर्दन वाला और सबसे लंबा जानवर जो होता है जिराफ होता है, उसकी जीभ जो है नॉर्मल जानवरों की अपेक्षा सबसे अलग होती है, उसकी जीभ जो है नीले कलर की होती है। तो इस प्रकार से आपके क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आशा करते हैं आपको के लिए ये यूज़फुल रही होगी। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए। और जल्द ही हम वीडियो का नेक्स्ट पार्ट लेकर आएंगे और नेक्स्ट GK का क्वेश्चन लेकर आएंगे। और तब तक के लिए thanks for watching the video.